कर्म और भाग्य को भरपूर खुशियों का कारक कैसे बनाएं, सफलता के क्या हैं उपाय, रत्न वास्तु और अन्य उपायों के सहारे कैसे बने विजेता, ये सब बताने के लिए हमारे साथ मौजूद है ज्योतिष और वास्तु के विशेषज्ञ पंडित Pawan Kaushik जी। पंडित जी बहुत बहुत स्वागत है हमारे साथ हमारे इस खास कार्यक्रम में शरीक होने के लिए आपका।
धन्यवाद जी।
तो आप बने रहिए हमारे साथ, जानिए ज्योतिष के रहस्य और किस्मत बनाने के दूसरे उपाय ज्योतिष वास्तु और आपके जरिए। पति पत्नी के बीच नहीं बन पा रही हो, पति नहीं देता हो पत्नी को सम्मान और समय, वैवाहिक जीवन हो गया हो कष्ट और तनाव से भरपूर, तो ऐसे लोग क्या करें? ज्योतिषीय उपाय, आखिर क्यों आती है ये स्थिति, जानते हैं पंडित Pawan Kaushik जी से। जी पंडित जी।
जी दर्शकों, अगर पति और पत्नी के बीच में किसी भी प्रकार का अलगाव हो रहा है, किसी भी प्रकार से वैचारिक वैमनस्य हो रहा है या कोई भी समस्याएं उनके घरेलू जीवन को परेशान कर रही है, तो इसका अर्थ यह है कि पत्री में, उनकी जन्म पत्री में कहीं न कहीं ग्रह संबंधी पीड़ा है, उनका कोई न कोई दोष ऐसा है जो उनके बीच तनाव उत्पन्न करता है और वो घरेलू कलह में परिणित हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है। दर्शकों, ज्योतिषी उपाय आपको अवश्य कर लेने चाहिए। अगर आप उपाय करेंगे तो निश्चित तौर पर दोनों में आपसी प्रेम बढ़ेगा। जैसा कि हम जानते हैं कि manglik, manglik dosha जो होता है वो पति या पत्नी को प्रभावित करता ही करता है। अगर आपके मंगल जन्म कुंडली के पहले चौथे, सातवें, आठवें या बारहवें घर में बैठे हैं, या फिर चंद्रमा से पहले चौथे, सातवें, आठवें या बारहवें में बैठे हैं, या फिर शुक्र से पहले चौथे, सातवें, आठवें या बारहवें भाव में बैठे हैं, अर्थात इन तीनों ही स्थिति में से किसी भी प्रकार से आप manglik हैं तो निश्चित तौर पर वह स्थिति थोड़ी सी कष्टकारी हो सकती है। दर्शकों, डरने की कोई आवश्यकता नहीं होती, केवल आवश्यकता होती है समुचित उपाय करने की। आपको उपाय कर लेने चाहिए। अगर शनि भी, शनि की दृष्टि आपके सप्तम भाव पर पड़ रही है या शनि स्वयं सातवें भाव में विद्यमान है दूषित होकर, तो वह भी आपके वैवाहिक जीवन को कष्टकारी बना सकते हैं। आवश्यकता पुनः केवल उपाय करने की होती है। राहु अगर सातवें भाव में बैठ जाता है, मान लीजिए राहु मंगल के साथ सातवें भाव में बैठ गया, अंगारक योग बना देगा और पति के साथ या पत्नी के साथ बनेगी ही नहीं, बिना बात बेवजह गुस्सा आना प्रारंभ हो जाएगा। और स्पेशली अगर पति के भाव में ऐसा है तो वो पत्नी को बिल्कुल भी समय नहीं देंगे, वो बाहर ज्यादा रहेंगे, पत्नी के साथ कम समय बिताएंगे और पत्नी से बातें भी वो ढंग से नहीं करेंगे और वह समस्या बन जाएगी, घरेलू कलह उत्पन्न दोनों के बीच में हो जाएगी।
इसके अतिरिक्त अगर कोई अन्य ग्रह जैसे कि सूर्य सातवें भाव में बैठ गया और दूषित है तो वो पति और पत्नी के बीच अलगाव करने में सक्षम है। अगर आप manglik भी नहीं है, अन्य कोई भी स्थिति नहीं है, लेकिन खुद स्वयं ग्रह राज सूर्य की स्थिति सप्तम भाव में है और सूर्य दूषित हैं, तो निश्चित तौर पर तलाक तक होने की नौबत सूर्य ला देते हैं। इस स्थिति से बचने के लिए भी आपको उपाय ही करने पड़ते हैं। दर्शकों, उपाय भी मैं आपको बता दूं कि आपकी पत्री कैसी भी है, आप साल में एक या दो बार अगर सफेद और रेशमी कपड़े, कपड़े सफेद होने चाहिए, रेशमी कपड़े होने चाहिए, उनका अगर आप दान करते हैं, कम से कम उसको आप अपनी मैरिज एनिवर्सरी पर तो दान कर ही दिया करें, तो निश्चित तौर पर काफी बेटर आप महसूस करेंगे। इसके अतिरिक्त पत्नी जो है अपने वजन के बराबर लाल ज्वार किसी गरीब ब्राह्मण को दे दे, साथ में दही भी दे, तो भी निश्चित रूप से उसको पति का प्रेम प्राप्त होगा। इस तरह के जो छोटे-मोटे उपाय होते हैं दर्शकों, वो हमें करते रहना चाहिए। अगर आप करेंगे तो निश्चित तौर पर उनका लाभ होता ही होता है। अगर समस्या बहुत ज्यादा आ रही है, बहुत ज्यादा बढ़ रही है, बेटी आके बताती है कि मेरे ससुराल में बड़ी भयंकर समस्याएं आ रही हैं, पति सम्मान नहीं करते, ससुराल वाले सम्मान नहीं करते, कोई मेरा आदर नहीं करता, तो आपको मैं एक छोटा सा उपाय बताता हूं। जब बेटी अपने घर से जाए, विदा हो रही हो, जब घर से जाए ससुराल, तो उस वक्त बच्ची का पिता कोई भी एक लोटा ले, उसमें गंगाजल डाले, हल्दी डाले और एक सिक्का उस लोटे में डाल दे। उसको बेटी के ऊपर से घर की दहलीज से निकलते वक्त सात बार उसके ऊपर से वार दे, घुमा दे और आगे फेंक दे, जिसको पार करके उसको जाना है अपने ससुराल। उसके बाद आप देखेंगे कि आश्चर्यजनक परिवर्तन आएंगे उसके जीवन में और उसको अपने ससुराल से प्यार मिलेगा, स्नेह मिलेगा और पति का प्रेम भी मिलना प्रारंभ हो जाएगा। इसके अतिरिक्त एक चीज मैं बता दूं कि योग्य ज्योतिषी से तो आपको परामर्श करना ही करना है। आप किसी योग्य ज्योतिषी से व्यक्तिगत परामर्श लें और उनसे जाने के उपाय क्या करना है। जैसे कि रत्न धारण करना होता है, आपकी पत्री यह बताएगी कि आपको कौन सा रत्न धारण करना है या फिर आपको रत्न अपने पति को धारण करवाना है। अब दर्शकों, कई चीजें ऐसी हो जाती हैं कि कहते हैं कि भाई पति तो मानते नहीं इन चीजों को, पति ज्योतिष को नहीं मानते। अब अगर किसी की पत्नी इतनी खराब है कि वो गृह लक्ष्मी का सम्मान नहीं करता, अपनी पत्नी का सम्मान नहीं करता, तो वह अध्यात्म को क्या मानेगा और ज्योतिष को क्या समझेगा? ये तो सर्वविदित है। तो उसकी पत्नी को चाहिए कि वो खुद पहल करे, उसको उससे ज्योतिष नहीं मनवाना है। दर्शकों, ज्योतिष को वो माने ना माने, अध्यात्म में उसकी जिज्ञासा हो ना हो, भगवान को माने ना माने, लेकिन उसकी पत्नी अपने पति का जो कारक रत्न है, जो उसके पति के सप्तम भाव को ठीक करे, उस रत्न को गिफ्ट कर दे, पति की उंगली के साइज का वो रत्न उसको गिफ्ट कर दे और वो रत्न उसको ज्योतिषी सलाह ना मान के उसको वैसे पहना दे कि अंगूठी बड़ी सुंदर है, आप इसको पहन लीजिए। और पहनते ही, क्योंकि रत्नों में इतनी शक्ति होती है कि पहनते ही आपको आश्चर्यजनक परिणाम आपके सामने आएंगे और पति जो है केवल और केवल पत्नी का ध्यान रखेगा और पत्नी से वो स्नेह करने लगेगा, प्रेम करने लगेगा और दोनों के बीच अगर स्थिति अलगाव तक भी पहुंचने वाली है तो वो प्रेम में परिणित हो जाएगी। एक चीज और बता दूं मैं आपको कि अगर पत्नी भी, कई बार ये देखा जाता है कि पति भी परेशान होते हैं अपनी पत्नी से कि पत्नी नहीं मानती है, बात बेबात झगड़ा करती है, हमेशा दिमाग चढ़ा रहता है, तो ऐसी स्थिति अगर आती है तो पतियों को भी चाहिए कि वो ऐसा ही करें। पत्नी को रत्न पहना सकते हैं, पत्नी नहीं मानती है तो भी उसको रत्न जो है गिफ्ट में दे के पहना सकते हैं। इसके अतिरिक्त पति या पत्नी अगर सफेद गाय को, व्हाइट काउ को अगर चारा खिलाते हैं तो निश्चित रूप से उनके प्रेम संबंध आप, आपस में बढ़ेंगे। एक चीज मैं आपको और बता दूं कि अगर आप गाय को चारा खिलाते हैं, पीपल में जल देते हैं, सूर्य को जल देते हैं, तो भी इन स्थितियों में बहुत ज्यादा सुधार आता है। और ये चीजें तो आपको ज्योतिषी से पूछकर भी नहीं करनी। गाय को चारा कोई भी खिला सकता है, पीपल में जल कोई भी दे सकता है, सूर्य को जल कोई भी दे सकता है, चाहे आप व्यक्तिगत पत्री किसी को दिखाएं ना दिखाएं, ऐसा आप कर सकते हैं। इनका लाभ आपको कुछ प्रतिशत तो अवश्य मिलता है, लेकिन फिर भी अगर समस्याएं हैं तो आप किसी योग्य ज्योतिषी को अपनी पत्री दिखाएं और पत्री से संबंधित जो भी आपके ग्रह संबंधी बाधाएं आ रही हैं, जो बाधक योग हैं, उनको डाउन करने के उपाय करें, जो आपके शुभ योग हैं उनको बढ़ाने की चेष्टा करें। और ज्योतिषी को भी चाहिए कि वो दोनों पति और पत्नी की पत्री पर सम्यक विचार करे, उन दोनों को देखे। केवल अष्टकूट गुण मिलान पद्धति दर्शकों अपने आप में पर्याप्त नहीं है। इसके अतिरिक्त आप ये देखना पड़ता है कि सप्तम भाव कहीं से किसी का भी दूषित तो नहीं, या कोई ऐसा ग्रह तो नहीं जिसकी नीचस्थ दृष्टि उस स्थान पर पड़ रही हो। जन्म लगन के अतिरिक्त ज्योतिषी को चाहिए कि जिस वक्त उसके पास पूछने आते हैं उस वक्त की गोचर कुंडली देखे और गोचर कुंडली उस वक्त की ग्रह स्थिति क्या है उसका सम्यक अध्ययन करके और दोनों का आपस में अध्ययन करे। इसके अतिरिक्त नवमांश को भी देखे, उसको कभी नहीं भूलना चाहिए। नवमांश को अवश्य देखे जब पति और पत्नी के बारे में विचार किया जाता है तो। इसके अलावा दोनों की दशाएं देखें कि इनको कौन सी दशा चल रही है, जो विषोंतरी दशा है, किस ग्रह की दशा इनको चल रही है, किसका अंतर चल रहा है, किसका प्रत्यंतर चल रहा है, किसकी महादशा चल रही है, किसका सूक्ष्म अंतर या फिर प्राण अंतर चल रहा है, ये सारी चीजें देखनी चाहिए। उसके बाद किसी निष्कर्ष पर पहुंचे। ऐसा कभी नहीं करना चाहिए कि पत्नी का भाग्य बढ़ाने के लिए उसके भाग्य का रत्न आपने पहना दिया और वही रत्न पति के दिमाग को खराब करके रख दे या पति की उन्नति में बाधक बन जाए।
ऐसा रतन बिल्कुल ना पहनाएं। जब भी रतन पहनाना पहनाया जाता है तो उसमें चेष्टा ये की जाती है कि वो रतन उसके लिए तो शुभ हो ही, साथ में उसके पति या पत्नी के लिए शुभ हो, उनके पुत्रों के लिए शुभ हो, उनके माता पिता को भी किसी प्रकार का अशुभ प्रभाव वह रत्न ना दे। इस प्रकार की जब कोई भी ज्योतिषी ये सारे अध्ययन करके और एक शुभ सोच के साथ, इस बात के साथ कि मैं वास्तव में अपने मन से इनका भला करना चाहता हूं, हे प्रभु आप इनका कल्याण करें। ज्योतिषी को चाहिए कि कोई भी नर उसके सामने आता है तो उसमें वो नारायण के दर्शन करे। अगर वो, क्योंकि नर सेवा अपने आप में नारायण सेवा है, केवल इसको हम ये मान के ना चलें कि हमारे पास कोई आया है, हम ये मान के चलें कि स्वयं प्रभु की कृपा से, नारायण की कृपा से कोई नर हमारे पास आया है और हम जितना नारायण ने हमें ज्ञान दिया है, जो नारायण ने हमें योग्यता दी है, उसका पूर्ण लाभ लें। उसकी सोच शुभ होनी चाहिए और उसके मन में उनकी कल्याण की भावना होनी चाहिए। ये सब इन गुणों के साथ अगर ज्योतिषी कुछ भी बताता है दर्शकों, आपको कंकर भी उठा के देगा तो कंकर भी कार्य करेगा। रतन की तो बात ही क्या है, रत्नों में तो प्राण होते हैं, रतन तो जीवित होते हैं। रत्नों में तो, रतन तो अपने आप में यंत्र मंत्र तंत्र सब कुछ होते हैं, क्योंकि किसी भी ग्रह का रत्न आप पहनाते हो तो उस ग्रह की रश्मियां आपका शरीर अवशोषित करता है, उस ग्रह का प्रभाव आपके शरीर में पड़ता है। वो ग्रह कौन से नक्षत्र में बैठा है, किस ग्रह के साथ बैठा है, कहां कहां उसकी दृष्टि जा रही है और क्या क्या आपकी पत्री में करने वाला है, कौन सा योग बनाने वाला है, कौन सा योग बिगाड़ने वाला है, वो सारा कार्य रत्न अपने आप करेगा, आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। ये सारे आप उपाय करते रहें, हम बिल्कुल जारी रखेंगे इस चर्चा को। अगर दाम्पत्य सुख में बाधाएं आ रही है, पूरा का पूरा ये सेगमेंट हमने ले रखा है, आज बताने की कोशिश की जा रही है। वैसे हम हमेशा बताते रहते हैं ताकि आपका भला हो, क्योंकि आज के दिन जो सबसे बड़ी समस्या है वो है वैवाहिक जीवन में वैचारिक मतभेद की समस्या। उनके बीच में ऐसा कुछ भी नहीं होता है, कोई बड़ी बात नहीं होती है, लेकिन एक छोटी सी बात ही गृह संबंधी पीड़ा के कारण इतना तूल पकड़ लेती है कि वो बात इतनी बढ़ जाती है कि कई कई दिन आपस में बोलते नहीं, खाना नहीं खाते, रोटी अन्न देवता को लात मार देते हैं, फेंक देते हैं, इतनी गलतियां करते हैं कि मतलब घर में कलह का वातावरण बन जाता है। आवश्यकता आपको केवल और केवल ज्योतिषी उपाय करने की है। जैसे ही आप करेंगे आपकी बुद्धि स्थिर होगी, शांत होगी और आप उन चीजों पर विचार करेंगे कि हमारी कलह से किसका भला हो रहा है, आपके बच्चों का नुकसान हो रहा है, आपका पारिवारिक नुकसान हो रहा है, आप गुस्से में कोई चीज तोड़ते हैं, फेंकते हैं, आपको आर्थिक नुकसान हो रहा है।
जी
केवल और केवल नुकसान के अलावा कलह से कुछ भी नहीं होता।
बिल्कुल, तो दाम्पत्य सुख के लिए कुछ ज़रूरी चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है।
जी बिल्कुल बिल्कुल जी।
पंडित जी लगातार हमें इस बारे में और भी जानकारी देंगे, लेकिन यहाँ पर रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। आप बने रहिए हमारे साथ।